आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज मैं आप लोगों को कन्या राशी के बारे में बताने जा रहा हूँ कन्या राशी के लोगों के लिए अक्टूबर महिना बहुत ही लखी है अक्टूबर महा आपके लिए खुशियों का शमय लेकर आने वाला है तो कन्या राशी सुक्र चंदर राशी से बारावे अस्थान में इस्थित होने के कारण यदि आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो इस सब्ताह आपको प्रेम जीवन में बहुत अच्छे प्रेडामों की प्राप्ती होगी और आपकी लव मिट लव लाइफ परवाना चड़ेगा और वही यदि आप अभी तक शिंगल हैं तो आपको घरवालों की मदद से किसी खास व्यक्ति से मुलाकात करने के आउशर मिल शकते हैं विवाहित जातक जीवन साथी के प्रती इस दोरान सामान से काफी ज़्यादा आकरसक महसूस कर सकते हैं ऐसे में आपको उनके लिए कुछ खास कारे करने की जरूरत होगी इसके लिए आप उन्हें कोई उपहार दे सकते हैं या कहीं बाहर खाने पर ले जाते हुए उन्हें सर्प्राइज दे कर भी आप उनका दिल जीत सकते हैं कन्या राशी अक्टूबर महिने में आपके भाग में विसेश तरीके से बदला होने जा रहा है आपके भाग में विसेश परिवर्तन होगा इस हफ्ते सुक्रचंदरासी में पंचम भाव में इस्थित होने के कारण आपको अपने प्रेम जीवन में शकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा आप अपने लबमेट को जीवन साथी बनाने का विचार बना सकते हैं और इसके लिए आप उनसे बाद भी कर सकते हैं कन्याराशी की लोगों को जीवन में बहुत अच्छा प्रणामों की प्राप्ती होगी और दिन चड़े वह एदि आप तक सिंगल हैं आपको घरवालों की मदद से किसी खास व्यक्ती के साथ खोमने फिरने का आउसर मिल सकता है बिवाहिज जातक जीवन साथी के प्रती इस दवरान शामान से काफी ज़्यादा आकरफर्ण महसूस कर सकते हैं ऐसे में आपको उनके लिए कुछ खास कार करने की जरूरत होगी इसके लिए आप उन्हें कोई उपहार दे सकते हैं या कहीं बाहर जाने पर खाने पर ले जा सकते हैं उन्हें सर्प्राइज देख कर भी इस उनका दिल जीत सकते हैं ऐसा कन्याराश के लोगों को बहुत धेरशारी खुशियां प्राप्त होने वाली है दोस्तों अभी तक आपका कार्य रुका अधूरा था वह पोड़ होने लग जाएगा कन्याराशी के भाग में विसेश तरीके से परिवर्थन होने जा रहा है शनी दिव महराज की साक्षात कृपा बरशने जा रही है आपकी मनो कामना पोड़ होगी शनी दिव महराज का चालिशा आवश्य पढ़ते रहेंगे तो आपके हर कार बड़े आशानीशे पोड़ हो जाएंगे ये मेरा दवा है दोस्तों सनी चालिशा के साथ शात हनुमान चालिशा यदि सुन्दर कांड का पाठ आप करते रहेंगे तो आपके जीवन में बिसे सुधार आएगा आपकी मनो कामना पोड़ होगी पारिवारिक सामन जस भी अच्छा होगा